मिलेनियर्स की वो हैबिट्स जो उन्हें सक्सेसफुल बनाती है। एप्पल के फाउंडर स्टीव जॉब्स कहते थे कि इंसान शुरुआत के 30 साल अपनी हैबिट्स को बनाता है और उसकी यही हैबिट्स उसकी बाकी की लाइफ को बनाती है। एक ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान के बीच का डिफरेंस उसकी हैबिट्स ही क्रिएट करती हैं। अच्छी हैबिट्स इंसान की लाइफ डायरेक्शन को राइट पाथ पर लाकर उसे सक्सेस की ओर ले जाती है और बुरी हैबिट्स टैलेंट और स्किल्स होने के बावजूद भी उसे सक्सेसफुल नहीं होने देती। इस बुक में आपको सुबह जल्दी उठना, घूमने जाना टाइप की हैबिट्स नहीं बताई गई है, बल्कि सक्सेसफुल लोगों के माइंडसेट और दुनिया को देखने के उनके नजरिए के बारे में बताया गया है। dean Graziosi के लिखी बुक Millionaire Success Habits से मैंने सीखे ये 12 लाइफ लेसन जो आज मैं इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। Lesson one, adopt a strong why. जिंदगी में सक्सेस हासिल करना चाहते हो और सक्सेसफुल हैबिट्स बनाना चाहते हो तो अपने वाई को स्ट्रांग रखो। वाई यानी कि अपनी लाइफ में चेंज क्यों लाना चाहते हो। अगर आपका वाई स्ट्रांग नहीं होगा तो आप कभी भी अपनी हैबिट्स को नहीं बदल पाओगे। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आपको इस बुक के ऑथर dean Graziosi की लाइफ में ही मिलेगा। जब डीन की मां की डेथ हुई उस समय डीन एक ड्रग एडिक्ट हुआ करते थे। डीन की मां हमेशा से उन्हें एक अच्छा इंसान बनने की सीख देती थी, पर उन्होंने अपनी मौत के समय अपने बेटे को एक बुरे इंसान के रूप में देखा। dean Graziosi को इस बात का बहुत बुरा लगा। उन्होंने डिसाइड किया कि अब वो कभी भी ड्रग एडिक्शन नहीं करेंगे। एंड गेस व्हाट, उन्होंने अपनी मां के लिए ड्रग एडिक्शन हमेशा के लिए छोड़ दिया और अपनी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज लाए। डीन की तरह आपका वाई भी स्ट्रांग होना चाहिए, तभी आप अपनी एज ओल्ड बैड हैबिट्स को छोड़कर सक्सेसफुल हैबिट्स को अडॉप्ट कर पाओगे। Lesson two, the seven levels. अब तक आप तो ये समझ ही चुके होंगे कि सक्सेसफुल हैबिट्स बिल्ड करने के लिए स्ट्रांग वाई की जरूरत होती है, पर शायद आपको भी अपना वाई फाइंड करने में डिफिकल्टी हो रही होगी। अगर हाँ तो dean Graziosi इसको फाइंड करने के लिए सेवन लेवल डीप एक्सरसाइज करने को कहते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको यह सोचना है कि आप क्या करना चाहते हो। एग्जाम्पल के लिए मान लो कि आप एक करोड़ रुपए कमाना चाहते हो, तो अपने आप से सवाल करो कि आप एक करोड़ रुपए क्यों कमाना चाहते हो। यह आपका पहला सवाल है। अपने सवाल का जवाब ऑनेस्टली सोचो। मान लो कि आप एक करोड़ रुपए कमाकर एक नया बिजनेस शुरू करना चाहते हो, तो दूसरा सवाल होगा कि आप नया बिजनेस क्यों शुरू करना चाहते हो। इस सवाल का जवाब सोचो और उस जवाब से तीसरा सवाल क्रिएट करो। इस तरह से यह सिलसिला सातवें सवाल तक चलने दो। इन सभी के जवाब को जानकर आपको अपना वाई अपने आप ही मिल जाएगा। Lesson three, kill the villain inside you. हम सभी के अंदर एक विलन होता है जो हमारे अंदर नेगेटिविटी को जन्म देता है। ये वो आवाज है जो आपकी एबिलिटीज पर सवाल खड़े करती है और आपको रियलाइज कराती है कि आप लाइफ में कुछ नहीं कर सकते हैं। दूसरे लोगों के प्रति एंगर, हेट और जेलसी का कारण भी यही विलन होता है।
जब कोई इंसान आपको गुस्सा दिलाने की कोशिश करता है या आपके साथ कुछ बुरा होता है तो आप अपना गुस्सा उतारने के लिए गलत वर्ड्स का यूज करते हो या अपने अंदर नेगेटिविटी को पैदा करते हो। इस तरह आप अपने अंदर के विलन को फीड कर रहे होते हो। अपने अंदर के विलन को पहचानो और उसे फीड करना छोड़ दो। आजकल हमारे माइंड में ज्यादातर नेगेटिव थॉट्स न्यूज चैनल्स और मीडिया के थ्रू ही आते हैं। ये लोग हमेशा नेगेटिविटी फैलाते हैं और अपने चैनल्स पर टाइम वेस्टिंग डिबेट शोज चलाते हैं। इनकी बातें सुनकर अपने अंदर के विलन को फीड मत करो। आज ही 30 डेज नो मीडिया चैलेंज लो और सिर्फ पॉजिटिव और मोटिवेशनल वीडियोस देखो। अपने दिमाग को शांत रखो और हमेशा उसे पॉजिटिव थॉट्स से भर कर रखो। यही आपके अंदर के विलन को मारने का बेस्ट तरीका है। Lesson four, become your heroic self. आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि अपनी वीकनेस पर फोकस करो, पर रियलिटी में यह थॉट बिल्कुल गलत है। वीकनेस पर फोकस करने से आपके अंदर के विलन को स्ट्रेंथ मिलती है और वो आपके अंदर नेगेटिविटी पैदा करता है। सक्सेस अचीव करने के लिए आपको अपनी वीकनेस पर नहीं बल्कि स्ट्रेंथ्स पर फोकस करना है और अपने अंदर के विलन को नहीं बल्कि हीरो को नींद से जगाना है। ये हीरो आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा और आपका कॉन्फिडेंस सक्सेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इसलिए मैं आपको एक तरीका बताता हूं। अपनी एक सबसे बुरी और डिप्रेसिंग फोटो लो और उसके ऊपर बुरे से बुरे डीमोटिवेटिंग वर्ड्स लिख दो। अब इसके बाद उस फोटो पर किसी ऐसे इंसान का नाम लिख दो जो आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इस फोटो की दूसरी ओर अपनी बेस्ट फोटो चिपकाओ और उस पर सभी मोटिवेटिंग वर्ड्स लिखो। साथ ही इस पर उस इंसान का नाम लिखो जो आपको सबसे ज्यादा पसंद है। जब भी आप अपने आप में कॉन्फिडेंस की कमी फील करो तो अपनी पॉकेट से दोनों फोटोज निकालो और डिसाइड करो कि आप कैसी लाइफ चाहते हैं। आपके अंदर का हीरो आपको इंस्पायर करेगा और आपके अंदर अपने गोल की तरफ बढ़ते रहने का कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा। Lesson five, schedule your day. Successful लोगों की सबसे अच्छी हैबिट ये होती है कि वो अपने डेली रूटीन को शेड्यूल करके चलते हैं। उनके शेड्यूल में बिना मतलब वेस्ट करने के लिए टाइम ही नहीं होता, इसलिए वो प्रोक्रास्टिनेट भी नहीं करते। इमेजिन करो कि आपकी लाइफ में कुछ बुरा चल रहा है, आप दिन भर उसके बारे में सोचते रहते हो और इस कारण आप अपने वर्क पे ध्यान ही नहीं दे पा रहे हो। ऐसे में अपने नेगेटिव थॉट्स को भी शेड्यूल करना सीखो। डिसाइड कर लो कि मैं शाम को आधे घंटे के लिए अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स के बारे में सोचूंगा, लेकिन उससे पहले सिर्फ अपने वर्क पर फोकस करूंगा। यह आपको चाइल्डिश थॉट लग रहा होगा, बट ये आपको डीप डिप्रेशन से बचाने की ताकत रखता है। सेकेंडली, आपके साथ ये भी प्रॉब्लम होगी कि आप शेड्यूल तो बना लेते हो पर उसे फॉलो नहीं कर पाते। इसका सॉल्यूशन है शॉर्ट शेड्यूलिंग। अपने डेली के शेड्यूल को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लो। एग्जाम्पल के लिए मान लो कि आप 24 घंटे के शेड्यूल को 6 घंटे के 4 पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हो। अब हर 6 घंटे में सिर्फ 2 घंटे पूरे फोकस के साथ अपने वर्क को करने की कोशिश करो और जब इसे अचीव कर लो तो अपनी स्केल इंक्रीज कर दो। Lesson six, don't be accessible at all times. Internet के आ जाने से कम्युनिकेशन बहुत ही ईजी हो चुका है। हम हर वक्त व्हाट्सएप और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू अपने फ्रेंड्स से जुड़े रहते हैं और हमारे बीच मैसेजेस का एक्सचेंज होता रहता है।
कहते हैं कि technology is made to save your time, but reality में ये हमारे समय को और भी ज्यादा वेस्ट करती है। इंटरनेट और सोशल मीडिया का यूज अच्छी बात है, पर इसकी एक लिमिट बनाओ। हर वक्त मोबाइल से चिपके रहने पर आप अपने वैल्यूएबल टाइम को वेस्ट कर दोगे और अपने गोल पर फोकस नहीं कर पाओगे। Lesson seven, optimize your social circle. आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग जरूर होंगे जिनसे बात करके आपका मूड ऑफ हो जाता होगा। ये आपके दोस्त या कोई रिश्तेदार हो सकते हैं जो आपको फालतू की बातें सुनाकर टाइम वेस्ट करके आपका कॉन्फिडेंस लो कर देते होंगे। दूसरी तरफ आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग भी होंगे जिनके साथ रहकर आप हाईली एनर्जेटिक और फुल ऑफ कॉन्फिडेंस फील करते होंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि उनके थॉट्स आपकी तरह प्रोग्रेसिव होंगे और वो आपके गोल्स को अचीव करने के लिए मोटिवेट करते होंगे। अपने अंदर के विलन को शांत रखने के लिए ऐसे लोगों के साथ ज्यादा टाइम स्पेंड करो जो आपको पॉजिटिव वाइब्स देते हैं और नेगेटिव लोगों से जहां तक हो सके दूर ही रहो। Lesson eight, swap your stories for better ones. हम सभी की लाइफ में कुछ बुरे मोमेंट्स जरूर आते हैं जो हमेशा के लिए हमारे दिमाग में घर बना लेते हैं। इन सैड मोमेंट्स और बैड एक्सपीरियंसेस के कारण आपके माइंड में नेगेटिविटी पैदा होती है और आप अपने आप को फेल्योर समझने लगते हो। याद रखो कि आपकी लाइफ स्टोरी आपके लिए ड्राइविंग फोर्स का काम करती है। आप अपने थॉट्स को जिस स्टोरी पे राइड कराओगे वो वैसे ही रास्ते पर जाएंगे। जब आपको अपनी लाइफ के बैड एक्सपीरियंसेस याद आए तो आप उस समय को याद करो जब आपके साथ कुछ अच्छा हुआ हो। शायद आपने कोई सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट की हो या लाइफ में कुछ अचीव किया हो। एक छोटी सी अचीवमेंट का ख्याल ही आपकी नेगेटिविटी को कम कर देगा और आपको कॉन्फिडेंस से भर देगा। इन शॉर्ट, अपनी बैड लाइफ स्टोरीज को गुड स्टोरीज से स्वैप करना सीखो। Lesson nine, create confidence with three C's. जब भी आप किसी सक्सेसफुल इंसान का इंटरव्यू देखते हो तो आपको उसकी पर्सनालिटी में कॉन्फिडेंस क्लियरली दिखाई देता है। ये कॉन्फिडेंस ही उसकी सक्सेस का प्रूफ है। अपने अंदर कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने के लिए थ्री सी प्रिंसिपल को फॉलो करो। हर काम ऐसा करो जिससे आपका करेज सबको दिखाई दे। आप जिसे कमिटमेंट करो हमेशा पूरी करके दिखाओ और आपके काम में आपकी कैपेबिलिटी दिखनी चाहिए। करेज, कमिटमेंट और कैपेबिलिटी यही है कॉन्फिडेंस को क्रिएट करने के three C's. Lesson ten, always be happy. जब आप खुश होते हो तो आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी डेवलप होती है जो आपको आपके गोल्स अचीव करने के लिए मोटिवेटेड रखती है। पर जैसे ही आप सैड होते हो तो ये नेगेटिव एनर्जी को डेवलप करता है और आप डिप्रेस होकर अपने आप को फेल्योर समझने लगते हो। आप सोचते हो कि पैसा आपकी लाइफ में हैप्पीनेस लाता है, पर रियलिटी में इसका ऑपोजिट होता है। आप जितने खुश रहते हो आपकी लाइफ में उतना ज्यादा पैसा आता है। Lesson eleven, take return from every investment. अपनी लाइफ के हर एक्शन से रिटर्न एक्सपेक्ट करो। आपके पैसे ही आपके एकमात्र इन्वेस्टमेंट नहीं होते, बल्कि आपका समय, आपकी एनर्जी और आपकी अटेंशन भी आपका इन्वेस्टमेंट है। इन्हें ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करो जहां से आपको बेस्ट रिटर्न मिले। आपने देखा होगा कि अमीर लोग कार चलाने के लिए ड्राइवर रखते हैं, खाना बनाने के लिए कुक रखते हैं और ऐसे ही दूसरे काम करने के लिए अलग-अलग वर्कर्स रखते हैं।
अब आप कहोगे कि ये छोटे छोटे काम तो खुद भी कर सकते थे, तो क्या वो आलसी होते हैं? जी नहीं, ऐसा इसलिए क्योंकि वो जानते हैं कि जितना समय वो इन एक्टिविटीज में खर्च करेंगे उतने में वो कहीं ज्यादा प्रोडक्टिव वर्क कर सकते हैं और उसमें उन्हें इतना पैसा मिलेगा कि वो वर्कर्स की सैलरी तो आराम से पे कर देंगे। अपने डेली वर्क को एफिशिएंटली आउटसोर्स करना सीखो, जिससे कि आप अपने टाइम का बेस्ट यूज कर पाओ और अपनी प्रोडक्टिविटी को हाई रख पाओ। Lesson 12, create not to earn but to shine. Successful बनना है तो पैसे कमाने का माइंडसेट छोड़ दो और वैल्यू प्रोवाइड करने पर फोकस करो। सक्सेसफुल लोग जो भी काम करते हैं वो उसमें अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं। वो छोटे से छोटे काम को भी इतनी डेडिकेशन से करते हैं जैसे उनकी लाइफ उसी एक काम पर डिपेंडेंट हो। वो काम कंप्लीट होने के बाद इतना एक्सीलेंट होता है कि उन्हें सभी से अप्रिसिएशन मिलती है। इससे वो अपनी ओर ज्यादा लोग अट्रैक्ट करते हैं और अपनी लाइफ में और ऊंची हाइट्स पर जाते हैं। अपना प्रोडक्ट ऐसा रखो जो लोगों की नीड्स को पूरा करे। जब लोगों की नीड्स पूरी होगी तो वो आपके प्रोडक्ट को खुद ही बाय करेंगे और पैसा आपकी ओर ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट होगा। तो ये थे ट्वेल्थ ऐसे लाइफ लेसन्स जो मैंने dean graziosi के बुक Millionaire Success Habits से सीखे। Thanks for watching.